देश की प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की अपील की बाद सफल हो रहे जंता कर्फियू में उस वक्त एक बीजेपी नेता को सत्ता की हनक दिखाना फारी पड़ गया जब वा भगवा कुर्ता पहन कर नाइट वॉक में निकले हुए थे नेता जी का अंदाज और सत्ता का रौब कुछ इस तरह हावी था कि उन्हें ना तो जंता कर्फियों के लॉक्टॉम की फिक्र थी और नहीं अपनी ही प्रधान मंत्री के आदेशों की फिक्र थी जिसकी उ यूपी पुलिस के दरोगा संदीप वस्त समित बदोर्या ने नीता जी को रोपने की कोशिश की तुबा उतारू हो गए हनक दिखाने में लेकिन सक्ता में होकर वधान मंत्री की अपील को तोलने का सवाल सुनते ही नीता जी की सिक्की बिक्की खामोश हो गई और तुरंत बहाने बाजी करते हुए पेदर्द की दवा लेने की बात करते हुए घर के अंदर जा छुपे ताजब की बात तो या रही कि अपना नाम मंगली परशाद बताते हुए पुलिस को घुड़की मार लेने वाले नीता जी इतना डर गए कि वा तो घर के अंदर छुप गए पर महिलाओं को बाहरी छोड़ गए जिसका अंद कुछ इस कदर रहा कि नीता जी के घर की महिलाएं पुलिस के सवालों पर गलती होने का हवाला देती रही आपको बताते चलें कि सोशल मीडिया से आया हुआ बीजेपी नेता का या वीदियो कानपूर के बढ़ रथाना अंतरगत का है जो जनता नगत चौकी छेतर में रहने वाले मंगली पशाद वर्मा का है मंगली पशाद वर्मा अपने आपको बीजेपी का नेता बताते हैं जिसका सबोत उनके घर में लगी नरम प्लेट है जिसमें नेता जी ने अपने नाम के नीचे देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी विचार मंच का चिकर किया हुआ है काणपूर से समवाद दाता इमांसु सिर्वास्तव की रिपोर्ट मास्करा डवाई काहा है डवाई तुम लाए उना जबाए भी ताहला आप लोग आ गए मैं लगाए उपाई लिगोरा अजा प्लू यह बीज़िया आफ़र क्या अगे में लिगा कुं आप लोगा रहा उनकल के आ रहे हैं तुम हो कैसे बात करें करें के जसे सी भास करें हमारी हो तमझा रहे नहीं हम पता रहीं है तोट देखाएंगी नहीं हाथ वैसे होगे थिर वीमारा फायले दिखती हो हमी तोंहें बेज़ें अच्छा गल्ती हो गई बस झाहिए